हेले दोस्तों किसी आप सेप लोग दोस्तों नवरतरी चले रही हैं इसलिए आज हम बनाने चाहरे हैं वरत की थाली और यह जो थाली है ऐसी चीजों से बनाने वाले हैं जो अशनी से आपको उपलब्द हो जाएगी बचार में घर में रखे समान के साथ भी आप यह थाली बहुत आसानी से बना सकते हैं और यह देखे कितनी बढ़िया हमारी फुली फुली पूरी भी बनी है और यह हमारा वड़ा भी बहुत देस्ती बना है सारी जो चीज़े हैं बहुती आसानी से बहुत कम समन के साथ आप अपने घर में बना सकते हैं तो चली शुरू करते हैं तो दोस्तो थाली बनाने के लिए सबसे पहले बनाने वाले हैं हम चटनी चटनी बनाने के लिए 50 ग्राम मुमफली यानि दो मुठी मुमफली को भून लेना और 50 ग्राम ताचा धनिया लेना उसमें 3-4 हरी मिर्चे डाल देना थोड़ा साधरक का टुकड़ा भी डाल देना दोस्तों और सेंधर नमक डाल देना एक चोटा चम्मा जीरा डालना एक चृथाई कप पानी डालना और उसके बाद या तो दही डाल देना चृथाई कप या फिर एक निम्बू का रसने चोड़ देना और उसके बाद इसे पीस लेना और यह हो गई हमारी चेट पटी व्रत की बहुत ही तेस्टी चटनी तयार आप इसे व्रत में वडो के साथ पकोडो के साथ इंजोई कर सकते हैं बना कर फ्रिज में रख सकते हैं खराब नहीं होती है टेक्शर आप अपनी पसंद के साफ से गाड़ा या पत्ता रख सकते हैं अब हम बनाएंगे रायता रायता बनाने के लिए खीरा ले लेना और खीरे को छिल लेना या फिर छिलके के साथ भी आप ये रायता बना सकते हैं अब कद्दू कर जो लिया है हमने इसका जो मीडियम साइज का जो greater होता है ना उससे इसको grate कर लेना देखो बिल्कुल ऐसे आप इसमें गाजर भी grate कर सकता है थोड़ा टमाटर भी डाल सकता है तो और भी टेस्ट बनता है लेकिन अगर पसंद नहीं है तो सिर्फ खीरे से भी बना लेना उसके बाद दो कप ताजा दही को अच्छा से फें जीरे को पीसका डालना और अच्छे से मिला देना बाद में इसमें बारी कटावा हरा मिर्ची और हरा धन्या भी डाल देना और यह हमारा राइतत तग्यार है अब हम बनाने वाले हैं आलू का हल्वा जो की बहुत टेस्टी बनता है तो इसके लिए हमने तीन से चार उबले काजू 10-20 पादाम को लो फ्लेम पर रोस्ट करना कलर चेंज होने तक रोस्ट करना है फिर इनको बाहर निकालना अब इसके बाद यह जो आलू है ना कद्यू कस की वे इनको भूनना तो दोस्तों आलू को ना भूनने में समय लगेगी लग भग 10 मिनट लग जाएंगे लो 10 मिनट तक लो फ्लेम पर भूनते रहना और साइन यह है कि घी छोड़ देगी जब घी छोड़ दे तब अपने पसंद के साथ से मीठा डाल देना और केसर है तो दो चार धागे केसर के डाल देना अगर नहीं है तो ऐसे ही बना लेना और चीनी डालने के वाद हलका सा लिक् इसमें डाल देना हमने बादाम को और किश्मिस को डाला है आपको जो पसंद आवे है डाल देना और बिना इसके भी आपे से डाल बना सकता है बहुत टेस्टी बनता है आप इसको लो फ्लेम पर फिर से भूनना है दोस्तो आलू के हलवे में खास बात यह होती है कि आपको उसे लो फ्लेम पर ही भूनना होगा और लगातर चलाते हुए हो सके तो दो दो मिनट के लिए ढक्तन लगा कर भी आपसे भून सकता है लेकिन फ्लेम लो ही रखनी है और सबसे लास्ट में इसने आधा चम्मा चिलाची का पाउडर डाल देना और अच्छ से मिला देना यह आल नवा नट्स था काजू बदाम इसको टुकडों में कट करके डाल देना आली का हल्वा बहुत तेस्टी बनकर तयार है अब हम बनाएंगे सबजी आली के सबजी बनाने के लिए कुकर में दो से तीन चमच देसी घी डालना आधा चमच जीरा डाल देना तीन लाल रंग के ट टुकडा कच दुकस करके और दो से तीन हरी मिर्चे को बारी कट करके डालना अब इसमें डालना सेंधा नमक स्वात के हिसाब से और आधा चमच काली मिर्ची डाल देना अब लो फ्लेम पर भूनना तब तक भूनना जब तक कि ये तेले लूजावट ना कर दे फिर एक आल और अच्छे से दो मिनट के लिए भून लेना जब दो मिनट तक आपालू को भून ले तब इसमें अपनी पसंद के सबसे पानी डाल देना सबजी काड़ी पतली जैसे बनानी है उजे सबसे पानी डालना और पानी डालकर अच्छे से मिला देना अब सबजी को अच्छे से मि पकेगी दूसरा सबजी में लालाल टमाटर के इस्तिमाल करके बनाएंगे तो सबजी का कलर बहुत बढ़ी आएगा तो लो मीडियम फ्लेम पर इसको 6-7 मिनट पका लेना डखकन लगाकर सीटी नहीं लगानी है ऐसे ही पकाना है अब हम मनाएंगे साबुदाना वड़ा आलु की सबजी बन गई है गैस बन कर देना अब वड़ा बनाते हैं वड़ा बनाने के लिए 500 ग्राम साबुदाना को 4 गंटे के लिए पानी में भिगो देना साबुदान अग्दम खिला खिला होना चाहिए पानी नहीं होना चाहिए अगर पानी हैं तो छलनी में डाल देना और पानी को अच्छे से निकलने देना. उसके बाद धाई सो गराम ही उबलीवे आलू को गज्ट्ड्ड़कस कर लेना. हाथो से नहीं फोड़नी हैं कज्ट्ड़्कस करना. दो से तीन हरी मिर्ची को बारी कट कर लेना और थोड़ा सा हरा धन्या भी कट करके लेना सो ग्राम भुनीवी मुंफली है जिसको पाउडर बना लेना या फिर हलका दरदरा रखना दरदरा रखने से टेस्ट ज़्यादा अच्छा आती है वन टीस्पून जीरा डाल देना और दो नीबू का रस डालना साथ में डाल देना इसमें आब काली मिर्ची का पाउडर आधी चमश के करीम और सारा चीज़े को अच्छे से मिला देना फिर उसके बाद जब अच्छे से मिल जाए तब अपनी पसंद की साफ से टिक्यों के शेप देना तो यहाँ पर यह मिश्रण तयार है हमें इने टिक्यों के शेप देनी है तो शेप देने के लिए हाथो पे थोड़ा सा घीय तिल लगा लेना और उसके बाद इने शेप देना तो दोस्तो आपना इस मिशिरन को बना के फ्रिज में भी रख सकता है और जब यह आपको बनाना हो आप इसे फटा-पट बाहर निकाल लिए और यह वड़ा बना सकता है इस तरीके से बनाया गया सावदाने का वड़ा बहुत क्रिस्पी बनता है बहुत टेस्टी बनता है और हम इसे डीफ फ्राइ भी नहीं करने वाले हैं अगर आपको डीफ फ्राइ करना है तो आप इसे डीफ फ्राइ भी कर सकते हैं आसानी से हो जाती है मैंने थोड़े से तेल में ही फ्राइ करने वाली हूँ बहुत टेस्टी बनता है ऐसे भी तो कोई ऐसा ही पैन लीना जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं इसी तरीके के पैन में क्या होता है ना आसानी से यह सिख जाते हैं गहरी कड़ाई जो होती है ना उसमें चिपक जाते हैं दूसरे के उपर इसलिए ऐसी कड़ाईय पैन ही लेना और इन्हें सेखते वे फ्लेम लो टू मीडियम रखना तब ही यह बहुत टेस्टी बनते हैं एकदम क्रिस्पी बनते हैं बहुती मुझेदार लगते हैं व्रत के अलावा आप इन्हें कभी भी खा सकते हैं बहुत अच्छा नाष्टा होता है यह तो जब भी मन करें यह नाष्टा बना कर अब खाना बच्चों से लेके वड़ों तक सभी को यह बहुत पसंद आता है तो बस टिक्किया बन गई है इन्हें बाहर निकाल लेना आप इन्हें ऐसे दही चट्नी के साथ खा सकते हैं बहुत डिश्ची लगते हैं अब हम बनाएगे साबुदाने का खिचरी देखे कितना खिला खिचरी बना है अक्सर लोग कहते हैं कि उनकी खिचरी चिपचीपी बनती है चिपचीपी बनने की वज़ए यह होती है मैं आपको बताऊँगी यह देखो जो साबुदान है ना ये 200 ग्रैम समने लिया है और जितना साबुदाना था आप उसको एक कटोरी में डाले और उसको बस उतना ही भीगोना है कि वो अच्छे से डूब जाए ज्यादा पानी नहीं डालना है और दो से तीन खंटे उसको भीगो देना बीच में चम्मत से उसको आप मिला देना ताकि नीचे का साबुदाना उपर आ जाए और उपर का नीचे चला जाए इससे अच्छे से वो फूल जाती है अगर साबुदान में पानी लगती है तो छलनी में निकाल देना अब बनाएंगे खिचडी जिसके लिए दो टेबलिस्वून देसी घी कड़ाई में डालना एक चम्मत चीरा टाल देना अच्छे से जब जीरा भुण जाए तो एक मीडियम सैस का कच्चा आलू टुकडों में कट करके डालना अब इस आलू को अच्छे से बुणने देना अब इस प्रोसेस से जब खिचडी बनाओगे ना वो बिल्कुल भी चिपचिपी नहीं बनेगी ये हमर गैरेंटी है तो ये देखे दो से तीन मिनट के बाद आलू एक तमच्चे से पक जाते हैं फ्राई हो जाते हैं और इस तरीके से ये वाले आलू बहुत टेस्टी लगते हैं खिचडी में अब जो साबुदाना है देखे कितना खिला खिला है पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए इसमें साबुदाना इसमें डाल देना और अच्छे से मिला देना फ्लेम इस टाइम पर लो रखना इस बात का खास ध्यान रखना कि फ्लेम लो रखनी है अच्छे से मिला दिया है अब इसको ढख देना अभी कुछ नहीं डालना है ढख देना दो मिनिट ढखने के बाद इसको चला देना वापस से एक बार आप देखेंगे कि यह हलका सा चिपचिपा आप लोग लग रहा है लेकिन जब आप इसको अच्छे से चला देंगे ना तो यह खिला खिला हो जाएगा साबुदाना का तासीर ही ऐसा होता है कि वो थोड़ा स्टिक की नेचर का है वो हो जाता है लेकिन आप इस प्रोसेस को फोलो करेंगे ना तो फिर चिपचिपा नहीं होगा उसके बाद बारिक कटवाहरा मिर्ची और सो से पचास ग्राम मुमफली को भून कर क्रश करके डालना और उसके अच्छे से मिला देना अब इसमें नमक डाल देना स्वात के हिसाब से मुमफली को दरदरा पीस के डालेंगे ना तो बहुत टेस्टी लगता है एक चुथाई चम्मच या आदा चम्मच काला मिर्ची का पाउड़ा डाल देना देखे कितना खिला-खिला ये लगने लगा है वी से अभी तो कमी खिला है दोस्तों आगे इसमें जब निम्बू का लेस्ट डालोगे ना आप तो ये और भी टेस्टी लगता है इसमें एक निम्बू का रैसे निचोड़ना अनिवार ये है उसी से ये खिला-खिला बनता है और जो खिचडी है ना उसको ज़्यादे नहीं पकाना है कई बार 10-10 मिनट लोग इसे पका देते हैं ऐसे नहीं करनी है 6-7 मिनट में ये असानी से बनकर तयार हो जाती है तो खिचडी में काला मिर्ची का पावड़ डाल देना इस स्टेज पर और इसको अच्छे से मिला देना एक एक दाना देखे किस तरीके से ट्रांसपेरेंट दिख रहा है जब सावदाना ट्रांसलूसेंट दिखने लगे तब समझ लीजिए कि खिचडी पक गई है तो ज़्यादे नहीं पकाना है इसको मसाले डालने के अच्छे से मिला देना और ये सब से लस्ट में एक निबू का रस डाल देना टोटल जो इसका टाइमिंग है बनने का साथ से आट मिनट ही लगेगा उससे जदे बिलकुल नहीं इतना इमें ही पकाना एकदम खिला खिला बढ़िया खिचडी लग रहा है और ट्रांसपेरेंट लग रहे हैं सारे सावदाने के दाने तो फ्लेम को बंद कर देना और बाद में हर अधनिया डाल देना हमारी सावदाने की खिली खिली और बहुती टेस्टी खिचडी बनकर तयार है इसे आप कभी भी बना कर खा सकते हैं बहुत बढ़ी है लगती है अब हम बनाएंगे पूरियां पूरी बनाने के लिए हम आज वह आटा इस्तिमाल करेंगे जो असानी से मिल जाती है तो मैंने लिए हैं 200 ग्राम सिंगाडे का आटा क्योंकि ये असानी से मिल जाता है कुट्टों का आटा भी इस्तिमाल करते हैं वृत में लेकिन वो आसनी से कई जंगे नहीं मिलता आसनी से मिलता है सिंगाडे का आटा या राजकिरे का आटा अब कोई भी ले सकते हैं अब जितना आटा है ध्यान दें जितना आटा है उतना ही लेना है उबला हुआ आलू और नमक इसमें डालते ना है सिंधा नमक डाला हमने और दोनों जीजों को अच्छे से मिला देना प्रपोर्शन अगर आप यही लेते हैं कि जितना आटा है उतने आलू तो पानी के जरूरत नहीं पढ़ने वाली है लेकिन अगर लगता है कि यह थोड़ा ड्राई है तो एक से दो चमच पानी डाल कर इसका डो बना लेना और डो ज्यादा लूज नहीं बनाना है क्योंकि इसमें आलू है रखने के बाद यह लूज हो जाती है इसलिए ध्यान दे कि इसको अच्छे से बनाना है और थोड़ा सा घी लगा कर चिकना कर लेना जो डो है ना इसे पानी से नहीं बनाते हैं इसे आलू से ही बनाना होता है तभी पूरिया अच्छी बनती है अगर आप सिर्फ पानी से डो बना लेंगे ना तो पूरिया खाई नहीं जाएंगी वो बहुत हाड हो जाती है और टेस्टी भी नहीं लगती है पूरी के आप दो स इसको दोनों हाथों से शेप देना और फिर चकला बिलन्स से हलके हलके हाथों से रोल कर लेना एक तरीका तो यह है अगर आप comfortably से कर पा रहे हैं तो असनी से कर सकते हैं कोई दिक्ट नहीं आने वाली है दूसरा तरीका यह है कि थोड़ सा आटा लेना और हाथों से अच्छे पूरी को फरा करने के लिए हम ना बल बना ले भी को यह पुरी को PROI करने के लिए भीये से और दोने कीGS भीयों । विल्कुल नोर्मल जैसे चपाती बनाता ना गहों के आटे से बिल्कुल ऐसे भी पूरिया बना सकते हैं बहुत बढ़िया फुली फुली पूरी बनेगी लेकिन हमें अवशक्ता नहीं बढ़ती है हम ऐसे ही बना लेता है इसलिए हमने बिना सुख्याटे के सारी फुली फुली पूरी बना ली ये दिखी दोस्तों कितनी बढ़िया और फुली फुली पूरी बनी है अगर आपको वुरत की ठाली पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक शेर भी कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना तो यह दिखी दोस्तो वुरत की चटपटी डेस्टी ठाली बनकर तयार है बहुती आसान समान से हमने से बनाया है आपको ऐसा कुछ भी नहीं है कि नहीं देगी इसलिए हमने सारा आसान समान आपको बताया है जो आसान से मिलती है तो वीडियो पसंद आए तर लाइक कमेंट जरूर करना